suicide का खौफ। क्यों बहुत से लोग ज़िंदगी के सफ़र में हार मान लेते हैं और सब खत्म कर देते हैं? क्या होता है ऐसा उनके साथ? आज मैं बताऊँगी एक ऐसी कड़वी सच्चाई के बारे में जो सबको सोचने पे मजबूर कर देगी। जीवन में ऐसे सिचुएशंस आ जाते हैं जो इंसान को बौखला देते हैं। इंसान सोच नहीं पाता कि करना क्या चाहिए। उसे लगता है चारों तरफ़ से दुनिया काटने को आ रही है, कुछ खुशी बची नहीं, कुछ अच्छा बचा नहीं, सब खराब हो गया है। ठीक करने में ज़िंदगी लग जाएगी, हालात बदलेंगे ही नहीं, बदनामी हो गई है, खुद के ही नज़रों में गिर गए हैं, ये वो ऐसे हज़ारों कारण होते हैं जिसके वजह से इंसान को सबसे आसान लगता है ज़िंदगी त्याग देना। उस सब मुश्किल घड़ी में उसे सब कुछ मुश्किल लगने लगता है, वो मेंटली बर्डन्ड महसूस करता है, उसके लिए सफ़र तय करना मुश्किल हो जाता है, सब भारी लगने लगता है, सब पहाड़ बन जाता है उस समय। उसको बिग पिक्चर नहीं दिखता उस वक्त, उसको जीने का दर्द मरने के दर्द से भी बड़ा लगने लगता है और इसलिए वो मार देता है खुद को। नहीं तो ऐसा नहीं हो सकता, समझना इस बात को। जब जीने का दर्द मरने के दर्द से ज्यादा लगने लगता है तभी इंसान मरने का सोचता है। जिसको जीवन का दर्द कम लगता है मरने के दर्द से, वो जीता है। और जो जिंदगी से प्रेम करता है, जो खुद से प्रेम करता है, वो कभी मरने की सोचता ही नहीं। suicide करने वाला जिंदगी के बड़े दर्द से भागना चाहता है, उसको झेलने से डर रहा है, हिम्मत हार चुका है। ना वो किसी से कुछ शेयर करता है डर या शर्म के कारण, चारों तरफ से अकेला हो जाता है, खुद को बंद कर लेता है, कोई सहायता उस तक पहुँच ही नहीं पाती। और इसी बीच में हो जाती है ये दुर्घटना suicide की। प्रेशर इतना बढ़ जाता है उसके लिए कि मर जाना आसान लगता है उसे। सिर्फ जीवन जीना मुश्किल नहीं लगता उसे, उसे खुद की कीमत भी नहीं दिखती। वो उस वक्त खुद के प्रति भी नेगेटिव हो जाता है। वो सोचता है उससे कुछ नहीं होगा, अब वो नहीं कर सकता, उसमें ताकत नहीं है, उसमें हिम्मत नहीं है, उसमें कैपेबिलिटी नहीं है, वो कुछ भी नहीं है, उसका कोई वजूद नहीं है। जीवन के प्रति और खुद के प्रति, दोनों के प्रति नेगेटिव हो जाता है वो, तब जाके ऐसा कदम उठाता है। उसे लगता है आगे जो होगा वो मरने से भी बुरा होगा, इस डर से वो मर जाता है। पर इससे बड़ी दुर्घटना क्या हो सकती है कि इतनी हसीन और प्यारी जिंदगी को कोई मुसीबत समझ ले और खुद को समाप्त कर दे। पर ऐसा हो रहा है और यही सच्चाई है। और ये सब कुछ कल्पना के आधार पे हो रहा है। कल उसने नहीं देखा, पर कल से डर रहा है और डर के कारण ऐसा कर रहा है। सच्चाई नहीं पता उसे, पर वो अपने आप को डर की वजह से खत्म कर रहा है, डर के आधार पे कदम उठा रहा है। अपना खुद का मन ही उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन जाता है उस समय। मन साथ नहीं तो बॉडी भी साथ नहीं, मन हावी हो गया तो कहानी खत्म हो जाती है। इसलिए हमेशा मन को अपने कंट्रोल में रखो, मन को कंट्रोल मत लेने दो कभी, क्योंकि मन तो पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में झुलता रहता है हमेशा। अगर कंट्रोल मन को दे दोगे तो दुर्घटनाएं ही होंगी जीवन में। कंट्रोल अपने पास रखो, अपने ज्ञान से चलो। मास्टर तुम हो अपने, तुम्हारा माइंड मास्टर नहीं है, उसको बनने भी मत दो। अपने अंदर का दिया हमेशा जला के रखो, अंदर अंधेरा ना हो पाए, अंधेरे में मन हावी हो जाता है। तुम मास्टर हो, तुम रोशनी हो। कमेंट्स में बताना मुझे अगर तुमने भी कभी suicide के बारे में सोचा है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर करके पहुंचाओ ताकि कोई और suicide ना करे। ये किसी की ज़िंदगी बदल सकता है। जय सच।